Hi friends, myself Dr.Shashi Boricha आपका मेरे चैनल पे बहुत बहुत स्वागत करती हूँ। आज मैं आपको एक कंडीशन एक्सप्लेन करूँगी जिसका नाम है सलाइवरी स्टोन्स। मैं आपको बताऊँगी कि ये क्या होता है, इसमें क्या-क्या सिम्टम आते हैं, इसके कॉज क्या है और साथ ही साथ कुछ Homeopathic मेडिसिन जो आप इस कंडीशन के लिए यूज़ कर सकते हैं। लेकिन उससे पहले आप प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और जो बेल आइकन है उसे प्रेस कर लीजिए ताकि आपको मेरे आने वाली वीडियोस का नोटिफिकेशन मिलता रहे। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले आखिर सलाइवरी स्टोन्स क्या होता है। तो ये कंडीशन है जिसमें पर्सन को सलाइवरी ग्लैंड्स में या फिर डक्ट में स्टोन फॉर्मेशन होने लग जाता है। अगर किसी पर्सन को सलाइवरी ग्लैंड में या फिर डक्ट में कोई स्टोन फॉर्म होता है और वो स्टोन अगर वहाँ पे फंस जाए तो उसके वजह से पर्सन का जो सलाइवा का फ्लो है वो ब्लॉक हो सकता है। ये स्टोन ज़्यादातर कैल्शियम फॉस्फेट से बनता है और इसके वजह से पर्सन को फेस पे बहुत ज़्यादा स्वेलिंग हो सकती है और पेन भी हो सकता है। पर्सन को सिम्टम वन साइडेड भी हो सकते हैं या फिर फेस के दोनों तरफ हो सकता है। सलाइवरी ग्लैंड्स तीन टाइप के होते हैं। फर्स्ट है पैरोटिड ग्लैंड, दूसरा है सब लिंगुअल ग्लैंड और थर्ड है सब मैंडिबुलर ग्लैंड। 80% जो स्टोन है वो सब मैंडिबुलर ग्लैंड में होता है और ज़्यादातर ये कंडीशन मेल्स को होती है। अब मैं आपको इसका सिम्टम बता देती हूँ कि अगर किसी पर्सन को सलाइवरी स्टोन्स हुए हैं तो उसमें आपको क्या-क्या सिम्टम्स दिखाई देंगे। तो फर्स्ट इंपॉर्टेंट सिम्टम है कि पर्सन को सलाइवरी ग्लैंड में स्वेलिंग हो सकती है। पर्सन को खाते टाइम काफ़ी ज़्यादा प्रॉब्लम होती है, जब भी वो कुछ स्वेलो करते हैं तो उन्हें पेन हो सकता है और डिफ़िकल्टी हो सकती है। इसके अलावा ऐसे पर्सन को अपना माउथ ओपन करने में भी प्रॉब्लम होती है, इनको माउथ में ड्राइनेस हो सकती है और इनको एक अजीब सा टेस्ट आने लग जाता है। ऐसे पर्सन को टंग के नीचे पेन हो सकता है। इसके अलावा ऐसे पर्सन को फेशियल पेन और स्वेलिंग की कंप्लेन होती है। ज़्यादातर ये कंडीशन पर्सन को जॉ के नीचे की तरफ और कान के आसपास हो सकता है। अब मैं आपको इसका कॉज बता देती हूँ कि आखिर क्या रीज़न है किसी पर्सन को सलाइवरी स्टोन्स होने का। तो इसका फर्स्ट इंपॉर्टेंट कॉज है डिहाइड्रेशन। अगर किसी पर्सन की बॉडी में वाटर की कमी है, वाटर इंटेक उनका कम है, तो ऐसे लोगों को ये डिजीज़ हो सकता है। इसके अलावा अगर किसी पर्सन को कोई ऑटो इम्यून डिजीज़ हो चुकी है, जैसे कि अगर किसी पर्सन को ल्यूपस की कंप्लेन है, तो ऐसे लोगों के चांसेस काफ़ी ज़्यादा हाई होते हैं कि उनको इन फ्यूचर सलाइवरी स्टोन्स हो जाए। इसके अलावा कुछ मेडिकेशन भी इसके लिए रिस्पॉन्सिबल है, जैसे कि अगर कोई पर्सन डाईयूरेटिक्स मेडिसिन का यूज़ करता है तो उनके चांसेस काफ़ी ज़्यादा हाई होते हैं कि उन्हें सलाइवरी स्टोन्स हो जाए। या फिर अगर कोई पर्सन बहुत ज़्यादा स्मोकिंग करता है तो ऐसे लोगों के भी चांसेस हाई होते हैं। इसके अलावा अगर किसी पर्सन को सलाइवरी ग्लैंड में कोई ट्रॉमा हुआ था, कोई चोट लगी थी, या फिर अगर किसी पर्सन के माउथ का रेडिएशन थेरेपी चल रहा है तो ऐसे लोगों को भी स्टोन फॉर्मेशन होने के चांसेस काफ़ी ज़्यादा बढ़ जाते हैं। अब मैं आपको कुछ Homeopathic मेडिसिन बता देती हूँ जो आप इस कंडीशन के लिए यूज़ कर सकते हैं।
तो मेडिसिन जैसे कि आप ब्रोमियम थर्टी मेडिसिन का यूज़ कर सकते हैं, आप आयोडम थर्टी मेडिसिन या फिर आप कोनियम थर्टी मेडिसिन का यूज़ कर सकते हैं। ये सारी की सारी मेडिसिन आपको फोर फोर ड्रॉप दिन में दो बार डायरेक्ट अपने टंग के ऊपर यूज़ करना होगा। सो फ्रेंड्स, ये था सलाइवरी स्टोन। मैंने आपको बताया कि ये क्या होता है, इसमें क्या क्या सिम्टम आते हैं, इसके कॉज क्या है और साथ ही साथ कुछ Homeopathic मेडिसिन जो आप इस कंडीशन के लिए यूज़ कर सकते हैं। तो अगर आप किसी भी कंडीशन के लिए मुझसे कंसल्ट करना चाहते हैं तो आप मुझे मेरे व्हाट्सअप नंबर पे मैसेज कर सकते हैं, मैं आपको रिप्लाई करूंगी। तो अगर आपको मेरा ये वीडियो यूज़फुल और इन्फॉर्मेटिव लगा हो तो आप प्लीज़ इसको लाइक कर दीजिए और साथ ही साथ आप मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और जो बेल आइकन है उसे प्रेस कर लीजिए ताकि आपको मेरे आने वाली वीडियोस का नोटिफिकेशन मिलता रहे। तो आज के लिए बस इतना ही। Thank you.